अगर आप घर में रिकवच बना रहे हैं तो हमारे इस तरीके को ज़रूर देख लीजिएगा। तो रिकवच के एक एक लच्छे अलग होंगे और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी टेस्टी बनेंगे। तो आइए जानते हैं किस तरीके से हम रिकवच बना के तैयार करेंगे। तो रिकवच बनाने के लिए हमें अरुई के पत्ते की ज़रूरत है। तो अरुई के पत्ते से हम रिकवच बना सकते हैं क्योंकि इसके जो पत्ते होते हैं काफ़ी बड़े साइज़ में होते हैं और बिल्कुल पतले होते हैं। इससे रिकवच का जो क्वालिटी है बहुत अच्छा बन के तैयार होता है। तो यहाँ पर हमने अरुई के पत्ते लिए हैं और इसको अच्छे से पानी से धुल लिया है। तो आप जब भी इसको धुलेंगे पानी से तो आपको ध्यान होगा कि इसके ऊपर हम ये इस तरीके से पानी डालेंगे ना तो पानी तुरंत सरक जाते हैं। इस वजह से हाथों को बराबर से लगा के अरुई के पत्ते को धुलिएगा ताकि साफ हो जाए, क्योंकि पानी इस पर से तुरंत सरक जाता है। तो हमने सारे पत्ते को एक समान कायदे से अच्छे तरीके से धुल के ले लिया है। अब क्या करना है, इन पत्तों को आपको साइड में रखना है और आगे के प्रोसेस को स्टार्ट करना है। तो चलिए चलते हैं आगे के प्रोसेस को हम स्टार्ट करते हैं। तो हमने यहाँ पर उड़द की दाल ली है भीगी हुई। तो दाल को भिगो करके इसके छिलके अच्छे से साफ कर लिए, यानी धुल के हमने लिया हुआ है, जिसे कहते हैं परियाना, यानी दाल को हमने बहुत अच्छी तरीके से परिया लिया है। तो उसके साथ साथ हमने यहाँ पर चने की दाल ली है। तो चने की दाल भी बराबर क्वांटिटी में आप ले लीजिएगा, फिर उस हिसाब से आपको इसमें मिक्स करके बनाना होगा। तो यहाँ पर चने की दाल भी अच्छे से फूल चुकी है। ओवरनाइट के लिए दोनों दोनों ही चीज़ें हमने फुले लिया था। अब यहाँ पर एक ग्राइंडिंग जार लेंगे और इसमें डालेंगे उड़द की दाल। तो आपको यहाँ पर ध्यान देना है कि उड़द की दाल आप जितना डाल रहे हैं उसी हिसाब से उसका दो भाग हमें चने का दाल डालना है। तो यहाँ पर मैंने उड़द की दाल डाल दिया है और उसी का दो भाग यहाँ पर हम चने का दाल डालेंगे। ये देखिए, चने की दाल डालने के बाद लहसुन की कलियों को हमने छील लिया है। तो पूरा एक पोटी लहसुन है, इसे छील करके लिया है और दो हरी मिर्च इसमें डाल लेंगे। और हरी मिर्च डालने के बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी, जितने में अच्छे से ये आपका पीस सके, यानी कि अच्छे से महीन हो सके दाल, उतना ही पानी का यूज़ आप यहाँ पर करिएगा। पानी डालेंगे और पानी डालने के बाद इसको अच्छे से कैप लगा के हमें एक पेस्ट तैयार कर लेना है। तो पेस्ट तैयार हो गया है, आप देख पा रहे हैं, हाथों से इस तरीके से छू के देख लीजिएगा। हाँ, तो पेस्ट हमारा एकदम महीन तैयार है। तो इसे अब एक बाउल में हम ट्रांसफ़र कर लेंगे और ट्रांसफ़र करने के बाद कुछ मसाले इसमें हम मिक्स करेंगे।
तो हमने पेस्ट एक बाउल में निकाल लिया है। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर से टेस्ट भी आएगा और कलर भी काफ़ी अच्छा आएगा। साथ में ही डालेंगे एक चम्मच सब्जी मसाला भर करके खूब। इसी के साथ डालेंगे हम गरम मसाला। तो गरम मसाला भी हम यहाँ पर एक चम्मच ले लेंगे या थोड़ा ज़्यादा ले लेंगे, क्योंकि गरम मसाला का टेस्ट इसमें बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। यहाँ पर हमने राजेश का गरम मसाला लिया है, ये एकदम प्योर होता है और काफ़ी अच्छा टेस्ट होता है इसका। इस वजह से मैं अधिकतर राजेश का ही गरम मसाला यूज़ करती हूँ। ये पिसा पसाया मार्केट में आराम से मिल जाता है। साथ में ही लेंगे स्वाद के अनुसार नमक और इसी के साथ लेंगे खटाई पाउडर। खटाई पाउडर से क्या होगा, इसमें फ्लेवर भी काफ़ी अच्छा आएगा, यानी खट्टा खट्टा आएगा। और जो अरवी का पत्ता होता है उसमें थोड़ा सा खुजलाहट होता है, तो इससे खटाई पाउडर डालने से उसमें खुजलाहट नहीं रहेगा। खटाई पाउडर डालने के बाद इन सभी चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो दोस्तों एक बार ये रेसिपी आप बना के ट्राई ज़रूर करिएगा। इस तरीके से रिक-, रिकवच बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है और बिल्कुल सिंपल तरीका आपको बताई हूँ मैं कि बिल्कुल भी मेहनत नहीं लगनी है, आप इजीली इसको बना करके तैयार कर सकते हो। अगर आप चाहो तो जितने मसाले मैं अभी डाल रखी हूँ इसमें, इस मसाले को आप जार में डायरेक्टली डाल करके भी पीस सकते हैं, बस नमक लास्ट में आप डालिएगा, क्योंकि नमक डालने से दाल, सॉरी जार ख़राब हो जाता है। अब यहाँ पर हम अरवी का पत्ता लेंगे और अरवी के पत्ते में जो पीछे ये डंठल होती है इसको काट करके निकाल देंगे। अब क्या करना है, चाकू का जो पिछला हिस्सा होता है उससे हमें इसे टैप टैप कर देना है ताकि इसकी डंठल थोड़ा सा पतली हो जाए, दब जाए। अगर चाकू का हिस्सा आपका मोटा है यानी बहुत ज़्यादा पतला है तो आप किसी भी चीज़ से आप इसको टैप टैप कर सकते हो, जिससे इसकी डंठल जो है पतली हो जाएगी। तो इसी तरीके से सारा हमने पत्ता काट लिया है और काटने के बाद अब इसमें हम इस तरीके से जो पेस्ट बनाए थे उसको रखेंगे। पेस्ट बनाने के बाद इसको इस तरीके से उंगलियों की मदद से सारे पत्ते में हमें फैलाना है और एक साइड से सिंपल रखना है। तो किस तरीके से फैलाना है आप देख लीजिए वीडियो में। सारी जगह फैला देना है, खाली जो ऊपर का साइड है उस उधर साइड हमें सिंपल सा रखना है। अब दोबारा से दूसरा पत्ता इस तरीके से रखेंगे और ध्यान दीजिए कि पत्ते की उल्टी साइड ही आपको मसाले लगाने हैं, सीधी साइड नहीं लगाना है, क्योंकि सीधा साइड जो होता है बहुत ज़्यादा चिकनाहट होती है उसमें, मसाले उसमें अच्छे से लग नहीं पाएंगे। इस वजह से पत्ते के उच-, उल्टी साइड ही इसमें मसाले लगाए जाते हैं।
रिकवच बनाने के लिए पत्ते आपको कई यूज़ करने पड़ते हैं। एक पत्ते मतलब रिकवच जो है सही से नहीं बनेगा, बहुत छोटा बनेगा, उसमें जो लच्छे आते हैं वो अच्छे नहीं बनेंगे। तो कम से कम अगर बड़े पत्ते हैं तो दो तीन पत्ते, छोटे पत्ते हैं तो आप उसमें कई पत्ते लगा सकते हैं। तो आप देख पा रहे हैं तीन साइड से मैंने फोल्ड किया है। फिर इसको इस तरीके से फोल्ड करते हुए रिकवच को हम तैयार करेंगे। तो इसी तरीके से हम फोल्ड कर लेंगे अच्छी तरीके से। मसाले अच्छे से लगे होने चाहिए जो आपने पीसे हैं। ये देखिए, जब पत्ता इस तरीके से निकलने लगे तो थोड़ा-थोड़ा दाल लगा के इस तरीके से आप इसको पत्ते को चिपका दीजिएगा। तो एक रोल हमारा रिकवच का तैयार है। इसी तरीके से हम दूसरा रोल भी तैयार करेंगे और जितना आपको बनाना हो उतना रोल आप बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पर दो ही रोल का बनाऊंगी क्योंकि इसी में काफ़ी सारा रिकवच बन के तैयार हो जाएगा। अब यहाँ पर गैस पे कढ़ाई चढ़ाएंगे और कढ़ाई में या तो आपके पास छेद वाली छन्नी हो या तो आपके पास वो नहीं है तो इस तरीके से दो डंडी का यूज़ कर लीजिएगा और इसी के ऊपर आप इस रोल को रख दीजिएगा। रोल को रखने के बाद इसे आप किसी प्लेट से ढक दीजिएगा और धीमी आंच पे करीबन 15 से 20 मिनट आराम से पकने दीजिए और बाकी का काम आप तब से कर लीजिए। जब 15-20 मिनट हो जाए तो आपको खोल के चेक कर लेना है ये पक गया है नहीं। इसकी दाल जो है अच्छे से पक चुकी है, लेकिन जब आप छुएंगे तो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होगा। तो आपको क्या करना है, गैस ऑफ करके इसको ढक देना है ठंडा होने के लिए। ठंडा होने के बाद इसको निकाल लेना है। जब ये ठंडा हो जाएगा ना तो काफ़ी ज़्यादा टाइट हो जाता है। इसकी जब भी आप कटिंग करें तो ठंडा होने के बाद ही करिएगा और इस तरीके से आप कटिंग कर लीजिएगा तो आप देख पा रहे हैं कि लच्छे लच्छे सारे अलग हो रहे हैं। तो सारा जो रिकवच है हमने काट करके तैयार कर लिया है। अब इन्हें आपको तेल में डीप फ्राई करना है। आप इसे तवे में भी फ्राई कर सकते हैं, यानी तवे में सेलो फ्राई भी कर सकते हैं कि कम तेल में रिकवच हमारा बन जाए, यानी आप सेक सकते हैं। तो मैं आज इसको कढ़ाई में डीप फ्राई करके बनाऊंगी। तो जब भी आप रिकवच कढ़ाई में डालें यानी तेल में, तो आपको ध्यान देना है कि तेल जो है मीडियम लाल होना चाहिए और गैस की फ्लेम थोड़ा हाई होनी चाहिए, तभी डालें। और जैसे ही आप डाल दें तो गैस को थोड़ा सा मीडियम कर दीजिए, यानी धीमा कर दीजिए। फिर उसके बाद आपको रिकवच इस तरीके से अलट पलट के अच्छे से अच्छी तरीके से लाल कर लेना है। तो दोस्तों रिकवच आप जब भी बनाएं तो हमारे इस तरीके से बनाएं, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया बनेगा, टेस्टी बनेगा। और आप अगर खाएंगे और घर में किसी को खिलाएंगे सभी को बहुत पसंद आएगा। और एक ही बार में आप परफेक्ट लच्छे बना के तैयार करेंगे। बहुत लोग कहते हैं ना कि हाँ लच्छे हमारे टूट जाते हैं, बहुत लोगों की शिकायत आती है, लेकिन आप हमारे इस तरीके से बना के देखिएगा, लच्छे कभी नहीं टूटेंगे और रिकवच भी काफ़ी अच्छा बन करके तैयार होगा।
तो ये देखिए, और कमेंट में एक चीज़ ज़रूर बताइएगा कि किसके किसके घर में रिकवच बनता है और किस किस तरीके से आप बनाते हैं, हमारे तरीके से बनाते हैं या कोई अलग तरीके से, क्योंकि रिकवच कई तरीके से बनता है, कई तरीके के रिकवच के मसाले बनते हैं। तो आज हमने आपको दाल का मसाला बताया है। ये मसाले आप बेसन से भी तैयार कर सकते हैं या किसी एक दाल से भी तैयार कर सकते हैं, कई तरीके से बनते हैं रिकवच। तो ये देखिए रिकवच अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो अब इसे हम बाहर निकाल लेंगे। अब इसी तरीके से सारा रिकवच हम फ्राई करके निकाल लेते हैं। और गर्मा गर्म इसे आप टमाटर की चटनी के साथ खाइए या खट्टी चटनी के साथ खाइए। केचप ले लीजिए, टमाटो केचप है, चिली केचप है, कोई भी ले लीजिए आप, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है उससे खाने में। और आप देख ही पा रहे हैं कि इसके लच्छे कितने ज़्यादा बेहतर आए हैं। तो फ्रेंड, आपको आज की रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो चैनल को ज्वाइन करिए, यानी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चैनल पे पहली बार हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा, इससे हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहेगी। चलिए मिलते हैं एक बार फिर से एक ऐसी ही रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Bye friend.